हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास टू के सब्जेक्ट मैथ्स की वीक नंबर 28 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है GIVE AND TAKE। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है make small dots on the back of lady bug. बच्चों यहाँ पर जो लेडी बग दिया गया है इसकी बैक पर आपको छोटी छोटी डॉट्स बनानी है as per both given numbers, जैसे कि दोनों नंबर्स दिए गए हैं उतनी ही आपको बनानी है। And write their total number in blank box, और खाली बॉक्स में आपको उनके टोटल नंबर लिखने हैं। तो बच्चों जैसे कि फर्स्ट है टेन और ट्वेल्व कितने होते हैं, इन्हें प्लस कर लेंगे। तो बच्चों यहाँ पर टेन डॉट है और यहाँ पर है ट्वेल्व। तो बच्चों टोटल कितनी डॉट हो गई ये प्लस करके, टोटल हो गई ट्वेंटी टू। तो बच्चों यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी टू। अब ऐसे ही बच्चों नेक्स्ट है थर्टीन और ट्वेल्व को प्लस करना है। यहाँ पर आप थर्टीन डॉट बनाएंगे और इस साइड में बनाएंगे ट्वेल्व। तो बच्चों थर्टीन और ट्वेल्व कितने हो गए ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है सिक्सटीन एंड फिफ्टीन। तो बच्चों इस पार्ट में बनाएंगे सिक्सटीन और यहाँ पर बनाएंगे फिफ्टीन। तो बच्चों सिक्सटीन और फिफ्टीन डॉट मिलाकर कितनी हो गई टोटल थर्टी वन। तो यहाँ पर लिखेंगे थर्टी वन। नेक्स्ट है एटीन प्लस फोर्टीन। तो बच्चों यहाँ पर एटीन डॉट बनाएंगे और यहाँ पर बनाएंगे फोर्टीन। तो बच्चों एटीन और फोर्टीन को प्लस कर लेंगे तो कितना हो गया थर्टी टू। तो यहाँ पर लिखेंगे थर्टी टू। अब बच्चों क्वेश्चन है look at the table given below, नीचे दी गई टेबल को देखिए। यहाँ पर बच्चों नाम है सोनम। फर्स्ट इनिंग में उसने कितने कैच किए ट्वेंटी फाइव, सेकंड में सेवनटीन। अमन ने फर्स्ट इनिंग में थर्टी किए, सेकंड इनिंग में ट्वेंटी सिक्स कैच पकड़े। गौरव ने फर्स्ट इनिंग में ट्वेल्व, सेकंड इनिंग में फिफ्टीन कैच। तानिया ने फर्स्ट इनिंग में एटीन और सेकंड इनिंग में नाइन। राहुल ने फर्स्ट इनिंग में ट्वेंटी टू और सेकंड में ट्वेंटी सेवन। अब बच्चों सोनम ने टोटल कैचेस कितने लिए फोर्टी टू, प्लस कर लेंगे ट्वेंटी फाइव और सेवनटीन को, सेवन और फाइव कितने होते हैं ट्वेल्व का two carry one, two and one, three और वन फोर। तो बच्चों फोर्टी टू हो गए। नेक्स्ट है थर्टी एंड ट्वेंटी सिक्स अमन ने किए, तो बच्चों टोटल कितने हो गए फिफ्टी सिक्स, इन्हें प्लस कर लेंगे। नेक्स्ट है गौरव ने कितने लिए ट्वेल्व एंड फिफ्टीन, तो बच्चों प्लस कर लेंगे five and two seven, one and one two, तो बच्चों यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी सेवन। तान्या ने कितने लिए एटीन एंड नाइन, तो बच्चों नाइन और एटीन को प्लस करेंगे कितना हुआ ट्वेंटी सेवन। राहुल ने लिए ट्वेंटी टू एंड ट्वेंटी सेवन, तो बच्चों दोनों को प्लस करेंगे सेवन और टू कितने हुए नाइन, टू एंड टू फोर, तो बच्चों फोर्टी नाइन लिखेंगे यहाँ। अब बच्चों यहाँ पर answer the following questions, questions के आंसर देने हैं। Who took the most catches in the first innings, first innings में किसने सबसे ज़्यादा कैच लिए? तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हैं आप किसने लिए हैं। तो फर्स्ट इनिंग है बच्चों, इसमें सबसे ज़्यादा लिए हैं अमन ने, तो यहाँ लिखेंगे अमन, अमन का नाम लिख देंगे। In the first innings how many balls did Sonam catch more than Rahul. First inning में सोनम ने राहुल से कितने ज़्यादा बॉल कैच की हैं? तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे सोनम ने 25 और राहुल ने 22, तो बच्चों 25 में से हम 22 को माइनस कर देंगे, 5 में से हमने 2 माइनस किए 3 और 2 में से 2 0, तो कितने बचे 3, तो यहाँ लिखेंगे 3। It means 3 ball catch उसने ज़्यादा किए हैं। नेक्स्ट है how many balls did Gaurav catch in both the innings. Gaurav ने दोनों ही इनिंग्स में कितने बॉल जो है कैच की हैं, तो बच्चों यहाँ देखेंगे गौरव 12 एंड 15 को प्लस कर लेंगे, कितना हो गया 27, तो बच्चे यहाँ लिखेंगे 27। अब बच्चों नेक्स्ट है how many less balls did Tanya catch in second innings than first innings. Tanya ने सेकेंड इनिंग्स में फर्स्ट इनिंग्स की अपेक्षा कितनी बॉल्स का कैच कम लिया है, तो बच्चों यहाँ पर ये है फर्स्ट इनिंग 18 और सेकंड में 9, तो बच्चों 18 में से हम 9 को माइनस कर देंगे तो उसने सेकंड इनिंग्स में फर्स्ट की अपेक्षा 9 बॉल कम कैच की हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे 9। नेक्स्ट नेक्स्ट है who caught the most catches in both the innings. दोनों ही इनिंग्स में किसने सबसे ज़्यादा कैचेस लिए हैं, तो बच्चों किसने लिए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा लिए हैं दोनों ही इनिंग्स में अमन ने, तो यहाँ पर नाम लिखेंगे अमन। अब बच्चों क्वेश्चन है Bunty and Babli had fifty rupees. Bunty और बबली के पास पचास रुपये थे। They purchased a packet of biscuit of five rupees. उसने पाँच रुपये का बिस्किट का पैकेट लिया। A bottle of Limca of seventeen rupees, सत्रह रुपये की लिम्का की बोतल ले ली। And bananas of eighteen rupees और अट्ठारह रुपये के क्या लिए, बनाना लिए। How many rupees did they spend, अब उन्होंने कितने रुपए स्पेंड किए, खर्च किए। And how many rupees are left with them, और उनके पास कितने रुपए बचे। तो बच्चे उन्होंने खर्च कितने किए हैं, फाइव की तो उन्होंने बिस्किट लिया है, सेवनटीन की लिम्का की बॉटल ली है और एटीन के बनाना लिए हैं। अब बच्चे यहाँ पर क्वेश्चन है total rupees with Bunty and Babli. Bunty Babli पर कितने रुपए थे, पचास रुपए थे, फिफ्टी, यहाँ लिखेंगे fifty. Rupees spend by Bunty and Babli. Bunty और बबली ने कितने रुपए स्पेंड किए, तो बच्चे ने प्लस कर लेंगे। सेवनटीन और एटीन कितने होते हैं, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में फाइव प्लस करेंगे कितने हो गए, फोर्टी। तो बच्चे उन्होंने खर्च किए हैं फोर्टी रुपीज़, यहाँ पर लिख लेंगे। बैलेंस रुपीज़ विद देम, उनके पास कितने रुपए बचे, तो बच्चों पचास रुपए थे और उन्होंने खर्च किए हैं कितने, फोर्टी रुपीज़, तो माइनस कर देंगे कितने बचे, टेन, तो यहाँ लिखेंगे टेन। अब बच्चों क्वेश्चन है following the steps of part A. बच्चों पार्ट ए के स्टेप्स को फॉलो करके सॉल्व पार्ट बी और सी, तो आपको पार्ट बी और सी को सॉल्व करना है। तो बच्चे यहाँ पर देखेंगे फिफ्टीन और थर्टीन कितने होते हैं, प्लस करके ट्वेंटी एट, उसमें से माइनस करना है टेन। तो बच्चों यहाँ पर कैसे किया गया, fifteen plus thirteen minus ten equal, तो बच्चों फिफ्टीन और थर्टीन का जो प्लस है यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में से माइनस किए हैं टेन तो कितने बचे एटीन। तो बच्चों इसी तरीके से करने हैं, ट्वेंटी वन में से एट माइनस करेंगे कितने बचे थर्टीन, यहाँ पर लिख लेंगे, प्लस सेवन, यहाँ पर प्लस सेवन कर देंगे तो कितने हो गए थर्टीन और सेवन ट्वेंटी, यहाँ पर लिख लेंगे। अब नेक्स्ट है सिक्सटीन और सेवनटीन को प्लस करने पर कितना आता है सेवन एंड सिक्स, थर्टीन का थ्री, वन और वन, टू और थ्री, इट मीन्स थर्टी थ्री, तो यहाँ लिखेंगे थर्टी थ्री। अब बच्चों हमें माइनस करने हैं इसमें से नाइनटीन, तो यहाँ लिख लेंगे नाइनटीन। अब बच्चों थर्टी थ्री में से नाइनटीन माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टीन। बच्चों आप इसे इस तरीके से माइनस कर सकते हैं। बच्चों थ्री में से हम नाइन माइनस नहीं कर सकते, यहाँ से बोरो ले लेंगे। यहाँ कितने हो गए, थर्टीन। थर्टीन में से हमने नाइन माइनस किए, कितने बचे, फोर। यहाँ पर कितने रह गए, टू। टू में से वन माइनस किए, कितने बचे, वन। तो बच्चों आंसर कितना आया, फोर्टीन। तो यहाँ पर लिखेंगे fourteen. Life skill, home budget. Planning a home budget is among the most important steps any family needs to take to ensure their financial health. घर के बजट को प्लान करना ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है, कदम है, जिसकी एक परिवार को अपनी फाइनेंशियल हेल्थ को इंश्योर करने में, सुरक्षित करने में बहुत ज़रूरत होती है। If you don't have a concrete plan to track your monthly cash inflows, यदि आप अपने घर के महीने के खर्चों को ट्रैक करने के लिए एक अच्छा प्लान नहीं रखते हैं, and outflow spending can get out of hand, तो जो आपके खर्चे हैं वो बहुत अधिक हो सकते हैं, आपके हाथ से बाहर जा सकते हैं। इट मीन्स इसका मतलब है कि आपकी इनकम से ज़्यादा हो सकते हैं। Planning a budget can be simplified into four easy steps. एक बजट को चार तरीकों से, चार स्टेप में हम अच्छे से, बिल्कुल साधारण तरीके से प्लान कर सकते हैं। Add up your monthly income. सबसे पहले जो आपकी मंथली इनकम है, आय है, उसे ऐड करें। सब्ट्रैक्ट मंथली एक्सपेंसेस, अपने जो महीने के खर्चे हैं उन्हें घटा दें। Checking extra and unnecessary expenses, फिर अपने जो घर के अननेसेसरी हैं, जिनकी ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, उन खर्चों को चेक करें। और फिर फोर्थ स्टेप है बच्चों सेविंग्स, कि आपकी क्या बचत है। अब यहाँ पर बच्चों टेबल है, fill the table related to your home budget given below. नीचे दी गई टेबल को आप अपने घर के बजट से रिलेट करके फिल करेंगे। And answer the questions that follow, और जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके आंसर देंगे। तो बच्चों यहाँ पर देखिए, ये है एक्टिविटी यहाँ पर, और ये है इनकम एक्सपेंसेस। इट मीन्स आपकी इनकम कितनी है और आपके एक्सपेंस कितने हैं, खर्चे कितने हैं। तो बच्चों यहाँ पर है मंथली इनकम। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे मंथली इनकम, जैसे कि मंथली इनकम है twenty thousand. Monthly डेप्ट payments, it means जो महीने का ऋण देना होता है, डेप्ट बोलते हैं बच्चों ऋण को, तो वो कितना है टू थाउजेंड। फूड एंड ड्रिंक में कितना एक्सपेंस होता है one thousand eight hundred. Household goods पर जो घरेलू सामान होते हैं उस पर फाइव थाउजेंड। यूटिलिटीज जो उपयोगिता के वर्क होते हैं उन पर आपका एक्सपेंस होता है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। क्लॉथ्स कपड़ों पर फाइव हंड्रेड। रेंट किराए के लिए टू थाउजेंड।
अदर वर्क के लिए, अदर जो आपके वर्क होते हैं उन पर एक्सपेंस होता है वन थाउजेंड। तो बच्चों ये आपका एक्सपेंस है और यहाँ पर है मंथली इनकम। यहाँ पर ये एग्जाम्पल है होम बजट का कि आप कैसे इसे फिल करेंगे। तो बच्चों इसके लिए आप अपने माता पिता से उनकी इनकम पूछेंगे, जैसे कि यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड है तो उनसे आप उनकी इनकम पूछेंगे और फिर पूछेंगे कि उनके खर्चे कितने हैं। तो बच्चों यहाँ पर ये जो एक्सपेंसेस हैं तो सभी के डिफरेंट हो सकते हैं, तो बच्चों ये आप पूछ कर फिल करेंगे। अब क्वेश्चन है what is your total expenditure. It means जो टोटल है मंथली खर्चा कितना है। तो बच्चों आप इसे प्लस कर लेंगे, तो ऐसे ही प्लस करने पर कितना आता है ये थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड। तो यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है what is your total saving at the end of the month. बच्चों महीने के अंत में आपने कितने बचत की है। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे हमारी जो इनकम है वो कितनी है ट्वेंटी थाउजेंड, खर्चा कितना है हमारा जो एक्सपेंसेस हैं थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड का। तो इसमें से हम इसे माइनस कर देंगे, कितने बचे सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड। तो हमारी मंथली सेविंग कितनी है सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड। नेक्स्ट है expenditure in which of the activities can be minimised. अब बच्चों ऐसा कौन सा खर्चा है जिसे आप कम कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर जैसे कि क्लॉथ्स होते हैं, क्लॉथ्स हम मंथली नहीं बनाते हैं, हर महीने कपड़े नहीं बनते हैं। तो बच्चों जो क्लॉथ्स हैं एंड अदर जो हमारे एक्सपेंस होते हैं हम उन्हें मिनिमाइज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे clothes and other. Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.